हेलो एवरीवन, STUDY IAS में आपका स्वागत है। मैं हूं अपूर्वा राजपूत और हम यहाँ कवर कर रहे हैं इंडियन GEOGRAPHY. इंडियन GEOGRAPHY के अंतर्गत हमें हमारे भारत के अपवाह तंत्र पे, यानी कि यहाँ हमें समझना है भारत की नदियों के बारे में। इस अध्याय की शुरुआत मैंने PART 1 में की थी, जहाँ पे हमने समझा था विभिन्न मुख्य अपवाह प्रतिरूपों को। विभिन्न मुख्य अपवाह प्रतिरूपों में आपको अलग-अलग तरह के ड्रेनेज पैटर्न समझाए गए थे। I hope अभी तक आपने PART 1 देख लिया होगा, अगर नहीं देखा है तो इससे पहले उसे ज़रूर देख लीजिए। अब अपवाह तंत्रों के प्रकार के बाद मैंने आपको समझाया था कि किसी भी चीज़ का जो विभाजन है वो कुछ आधारों पे किया जाता है। वैसे ही जो अपवाह तंत्र है इसका विभाजन भी अलग-अलग आधारों पे किया गया है, जैसे कि जल विसर्जन के आधार पे ये दो प्रकार के हैं। उसके बाद जल संभर क्षेत्र के आधार पे, द्रोणियों के आकार के आधार पे ये अपवाह तंत्र तीन प्रकार के हैं। और जिसे सबसे ज़्यादा स्वीकार किया गया है वो है उद्गम के प्रकार के आधार पे। तो उद्गम के प्रकार के आधार पे अपवाह तंत्र को दो भागों में विभाजित किया गया है, जो है हिमालय अपवाह तंत्र और प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र। यानी कि हमारे भारत में जो अधिकांश नदियां हैं वो या तो हिमालय से उद्गमित होती हैं या फिर हमारे प्रायद्वीपीय पठारों से। तो हिमालय की नदियों में हमें पढ़ना होता है सिंधु नदी तंत्र के बारे में, गंगा नदी तंत्र के बारे में और ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र के बारे में। इनके अंतर्गत जब हम इनकी सहायक नदियों का अध्ययन करते हैं तो कहीं ना कहीं हम हिमालय क्षेत्र की, हमारे उत्तरी भारत की सभी नदियों को कवर कर लेते हैं। इसके बाद जब हम आएंगे प्रायद्वीपीय भारत पे, तो प्रायद्वीपीय भारत में हम पश्चिम की ओर और पूर्व की ओर बहने वाली सभी नदियों को कवर करेंगे। तो इस चीज़ को भी हमें अलग-अलग पार्ट्स में देखना पड़ेगा। इसके साथ मैंने आपसे पहले ही कहा था कि इन चीज़ों को आप तभी समझ पाएंगे जब आपने भारत की फिजिकल GEOGRAPHY को समझा हो, यानी कि भारत के भौतिक भूगोल को समझा हो, जब आप जानते हो कि हमारे भारत में कौन सा पठार कहाँ अवस्थित है, कौन सा पर्वत कहाँ अवस्थित है। जब मैं आपको इनके उद्गम क्षेत्र समझाऊंगी तब आपको पता होना चाहिए कि हिमालय में कितनी चोटियाँ हैं, कौन सी चोटियाँ हैं और कौन सी चोटी किस राज्य में अवस्थित है। इसलिए अगर अभी तक आपने चैप्टर 2 भी नहीं पढ़ा है तो उसे भी पढ़ लीजिए। इसके साथ ही आपसे ये कहा गया था कि जब ये इंडियन GEOGRAPHY कवर की जाए तो इसके साथ आप अपना एटलस रखें। मतलब कि यहाँ पे मैं आपको इस NCERT की बुक से जहाँ पे जो बता रही हूँ कि कौन सी नदी कहाँ से उद्गमित हुई है, इसकी सहायक नदियाँ कौन सी हैं, किस राज्य में कौन सी सहायक नदी मुख्य नदी से मिलती है, तो आप उन चीज़ों को मैप में देखते जाएं। जब आप उन चीज़ों को मैप में देखेंगे तो आपको उनकी लोकेशन याद रहेगी। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। हमारे भारत के अपवाह तंत्र को हम दो भागों में बांट रहे हैं, हिमालय अपवाह तंत्र और प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र। तो जो हिमालय अपवाह तंत्र है इसको एक लंबे भू दौर में विकसित माना जाता है। हालांकि जो प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र, जो प्रायद्वीपीय पठार है, ऐसा माना जाता है कि उस भू आकृति की रचना सबसे पहले हुई है, उसके बाद हमारे हिमालय को तो थोड़ा युवा माना जाता है। लेकिन ये जो हिमालय का अपवाह तंत्र है ये एक लंबे दौर में विकसित हुआ है। मतलब कि आज जो हमें उत्तरी मैदान दिखाई दे रहे हैं, जो गंगा, ब्रह्मपुत्र और सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र के जलोढ़ से बने हैं, सिंधु तो पाकिस्तान साइड चली जाती है। ये सारी चीज़ें कुछ साल में या फिर कुछ दशकों में नहीं बनी हैं, इनको बनने में सैकड़ों वर्षों का समय लगा है। इसके अलावा जब भी हम हिमालय अपवाह तंत्र की बात करते हैं तो हम बात करते हैं गंगा, सिंधु और ब्रह्मपुत्र की। अब ये जो नदियाँ हैं ये बारहमासी होती हैं। हम जब आगे पढ़ेंगे तो हम हिमालय के अपवाह तंत्र और प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र में अंतर भी पढ़ेंगे, तो उसमें ये एक तंत्र, ये अंतर भी मुख्य होगा कि ये जो नदियाँ होती हैं ये बारहमासी होती हैं। बारहमासी होती हैं मतलब ये जो नदियाँ हैं ये बारह माह तक बहती हैं, इनमें जो जल होता है वो साल भर बहता रहता है। क्यों? क्योंकि इन नदियों को जो पानी मिलता है वो दो तरीकों से मिलता है, एक तो इस हिमालय की हिम पिघलने से, बर्फ़ पिघलने से, और दूसरा वर्षण के माध्यम से, वर्षा से भी इनको जल मिलता है। जबकि जो प्रायद्वीपीय नदियाँ होती हैं उनको ऐसे किसी बर्फ़ पिघलने से तो जल मिल नहीं रहा है, उनको जल मिलता है केवल और केवल वर्षा के माध्यम से। इसलिए वो वर्षा के दिनों के में बहती हैं, उसके बाद जब ग्रीष्मकाल आता है तब उन नदियों में सूखने की प्रवृत्ति आने लगती है। ऐसे ही ये जो हिमालय वाली नदियां हैं इनमें जो भू आकृतियाँ पाई जाती हैं वो भी अलग-अलग हैं, जैसे कि गॉर्जेस। अब गॉर्ज क्या होते हैं ये सब आप फिजिकल GEOGRAPHY में बहुत डीपली कवर कर चुके हैं। तो ये जो हिमालय वाली नदियां हैं ये अपने साथ कई प्रकार की घाटियां बनाती हैं। घाटियां, घाटियों में ये वी शेप वैली भी बनाती हैं, गॉर्जेस भी बनाती हैं। तो वी शेप वैली, गॉर्जेस, ये सब कुछ क्या है ये सब आप फिजिकल GEOGRAPHY में कवर कर चुके हैं। अगर नहीं किया है तो अभी भी देख लीजिए। अब ये जो गॉर्जेस हैं इसके साथ बनाते हैं जलप्रपात। जलप्रपात वो भी आप जानते हैं कि जब शैल, मृदु शैल और कठोर शैल दोनों मिलते हैं तो नदी मृदु शैलों को ज़्यादा अपरदित कर देती है और वहाँ पे हमको जलप्रपात देखने को मिलते हैं। उसके बाद ये सारी तो अपरदित आकृतियाँ हो गई। इसके बाद जब ये नदी मैदान वाले भाग में प्रवेश करती है तो ये कुछ निक्षेपण आकृतियाँ भी बनाती हैं। निक्षेपण वाली आकृतियाँ मतलब कि जैसे कि ऑक्सबो लेक, बाढ़कृत मैदान, गुम्फित वाहिकाएं, डेल्टा, इन सारी चीज़ों को आप फिजिकल GEOGRAPHY में डीपली समझ चुके हैं। इसलिए मैंने आपसे कहा था कि हम पहले फिजिकल GEOGRAPHY को कवर करते हैं। अगर आपको यही नहीं पता है कि ऑक्सबो लेक क्या होती है, बाढ़कृत मैदान क्या होते हैं, जलोढ़ मैदान क्या होते हैं, वी शेप वैली में और गॉर्जेस में अंतर क्या होता है, तो आपको अभी इन सारी चीज़ों को पढ़ने में थोड़ी सी दिक्कत होगी। इसलिए पहले आपको फिजिकल GEOGRAPHY के कॉन्सेप्ट समझ में आने चाहिए। अब हिमालय क्षेत्र में इन नदियों का जो रास्ता है वो टेढ़ा मेढ़ा है, लेकिन जब ये नदियाँ मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करती हैं तो ये विसर्पों के माध्यम से बहती हैं। सर्पाकार माध्यम, सर्पाकार मार्ग मतलब विसर्पों के माध्यम से बहना, और ये अपना रास्ता बदलती जाती हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए हम देते हैं बिहार के शोक के नाम से जानी जाने वाली कोसी नदी का। ये नदी अपना मार्ग बदलने के लिए कुख्यात है। इसके अलावा ये जो नदियां हैं ये भी पहाड़ों से आके बहती हैं। जब ये पहाड़ों से आके बहती हैं तो ये मैदानी इलाके में अवसाद को लाके जमा कर देती हैं, जिससे क्या होता है नदी का मार्ग अवरुद्ध हो जाता है। आप जानते हैं इन्हीं इलाकों में आपको भाबर, बांगर, तराई ये सारी चीज़ें भी देखने को मिलती हैं। तो ये सारी चीज़ें इसी तरीके से बनती हैं।
तो चलिए अब इन नदियों की आकृतियों के बारे में हम बात करते हैं, मुख्य नदियों के बारे में। तो अब जो हिमालय पर्वत की नदियां हैं इनके बारे में बहुत सारे मतभेद हैं। अब आपको अगर जियोलॉजिकल स्केल के बारे में पता होगा तो आप इन चीज़ों को कनेक्ट कर पाएंगे। जैसे कि ऐसा माना जाता है कि ये चीज़ें मायोसीन कल्प में यानी कि लगभग ढाई करोड़ से पचास लाख वर्ष पहले बनी हैं। इसके अलावा यह भी माना जाता है कि एक विशाल नदी थी जिसे शिवालिक या फिर इंडो ब्रह्म कहा जाता है। अभी जो शिवालिक और इंडो ब्रह्म थी ये हिमालय के संपूर्ण अनुदैर्ध्य विस्तार के साथ असम से लेके पंजाब तक बहती थी और उसके बाद सिंधु की खाड़ी में अपना मुहाना बना के सिंधु में अपना पानी विसर्जित कर देती थी। उसके बाद ये माना जाता है कि ये जो नदी थी जिसको हम इंडो ब्रह्म नदी कह रहे हैं, ये तीन भागों में विभाजित हो गई। कौन कौन से? सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र। अब सिंधु किस साइड बहती है? तो सिंधु बहती है पश्चिम साइड। उसके बाद गंगा और ब्रह्मपुत्र ये कहाँ आती हैं? ये आ जाती हैं हमारी बंगाल की खाड़ी साइड। तो इन सारी चीज़ों को आपको अब डीपली देखना है, एक एक करके हम एक एक नदी तंत्र को गहराई में देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे सिंधु नदी तंत्र को। अब सिंधु नदी तंत्र को देखने के पहले भी आप यहाँ पे कुछ चीज़ें और देख सकते हैं। जैसे कि मैं जब आपको भू आकृतियाँ पढ़ा रही थी तब मैंने आपको बताया था ना कि किस तरीके से राजमहल की पहाड़ियों और मेघालय पठार के बीच में हमको एक गैप देखने को मिलता है, एक रिक्त स्थान देखने को मिलता है। तो ऐसा माना जाता है कि ये जो रिक्त स्थान है जिस जो कि जल विभाजक बन चुका है, ये विशाल नदी का इस तरह जो विभाजन है ये प्लासीटोन काल में हिमालय के पश्चिम भाग में और पोटवार पठार के उत्थान के कारण हुआ है। अब हमें आगे देखना है सिंधु नदी तंत्र को शुरुआत से। तो आप सभी जानते हैं कि विश्व में जितने भी बड़े बड़ी नदी द्रोणियाँ हैं उन सभी में एक प्रमुख है सिंधु नदी तंत्र। आप सभी ने हिस्ट्री में पढ़ा हुआ है कि सिंधु, इसी नाम से तो कहीं ना कहीं हमें हिंदू नाम मिला और हिंदुस्तान नाम मिला। तो ये जो सिंधु नदी तंत्र है ये लगभग ग्यारह लाख पैंसठ हज़ार वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और हमारी इंडिया में, हमारे भारत में अगर इसके क्षेत्रफल की बात की जाए तो ये है लगभग तीन लाख इक्कीस हज़ार दो सौ लगभग नब्बे किलोमीटर, लगभग दो सौ नब्बे किलोमीटर। तो अब ये जो चीज़ है ये बाकी कहाँ बहती है? ये बाकी चली जाती है पाकिस्तान साइड। अब कैसे जाती है वो हम मैप में देखेंगे। इसकी कुल लंबाई है अट्ठाईस सौ अस्सी किलोमीटर और भारत में इसकी लंबाई है ग्यारह सौ चौदह किलोमीटर। भारत में ये हिमालय नदियों में सबसे पश्चिमी है, मतलब अगर हिमालय नदियों में बात की जाए तो इससे पश्चिमी नदी हमको दूसरी नहीं मिलती। अब जब आप मेरे साथ इस तरीके से नदियों को कवर करेंगे तो एक तो आप मैप देखते जा रहे हैं, एटलस देखते जा रहे हैं, इसके साथ एक चार्ट बना लीजिए। ऐसा ही एक चार्ट आपको इस चैप्टर के लास्ट पार्ट में मैं भी दे दूंगी, लेकिन एक चार्ट आप अभी से बनाइए जहाँ पे आप नदी का नाम लिखेंगे, उसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी लिखेंगे, उसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी लिखेंगे और उसका उद्गम और मुहाना दोनों लिखेंगे। जैसे कि सिंधु नदी का उद्गम क्या है? सिंधु नदी का उद्गम है तिब्बती क्षेत्र में कैलाश पर्वत में बोखरचू के निकट एक हिमनद। हिमनद यानी कि ग्लेशियर, हम सभी जानते हैं कि हम तो अभी हिमालय की नदियों के बारे में पढ़ रहे हैं, तो सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र ये सब हमको ग्लेशियर से निकाल निकलती दिखाई देंगी। लेकिन हिमनद कहाँ? ये हिमनद है तिब्बत क्षेत्र में कैलाश पर्वत श्रेणी में बोखरचू नाम का। अब इसको तिब्बत में क्या कहा जाता है? तिब्बत में इसको नाम दिया जाता है सिंगी खम्बान या फिर शेरमुख। इसके अलावा फिर ये जो नदी है, ये नदी उत्तर पश्चिमी दिशा में बहती है लद्दाख और बालूचिस्तान में, और फिर इन दोनों जगह से गुजरती हुई ये पहुंच जाती है जम्मू और कश्मीर के गिलगित के समीप एक गॉर्ज बनाती हुई, एक महाखंड बनाती हुई पाकिस्तान में। अब पाकिस्तान में ये नदी पहुंच गई, तो अब ये नदी जब इतना रास्ता तय करती है तो इसमें कुछ नदियां और भी मिलती हैं। अब जो नदी एक मुख्य नदी में आके अपना जल विसर्जित करती हैं उन नदियों को कहा जाता है सहायक नदी। तो इसकी भी कुछ सहायक नदियां हैं। अब सहायक नदियां भी दो प्रकार की हैं, राइट बैंक ट्रिब्यूटरी यानी कि दाएं ओर से आने वाली सहायक नदी और बाईं ओर से आने वाली सहायक नदी। तो अब इनका डिसीजन कैसे किया जाता है, कैसे पता लगाया जाता है कि ये दाईं वाली कि ये बाईं वाली, ये सारी चीज़ें आप पढ़ चुके हैं। फिर से रिपीट करती हूँ कि जैसे कि आप नदी की दिशा को देखिए, आप ये देखिए कि नदी किस ओर बह रही है, उस ओर देखकर आप नदी की दिशा की ओर से ये अंदाज़ा लगाते हैं कि एक जो ट्रिब्यूटरी है वो उसकी राइट बैंड है या फिर लेफ्ट बैंड ट्रिब्यूटरी है। तो अब सिंधु की बहुत सारी सहायक नदियाँ हैं जिनके नाम आपको सामने स्क्रीन पे दिख रहे हैं। उसके बाद ये जो नदी है, जब इसमें इतनी सारी सहायक नदियाँ मिल जाती हैं तो ये नदी अरब सागर में गिर जाती है। लेकिन अरब सागर में गिरने के पहले इसकी जो राइट बैंड ट्रिब्यूटरीज हैं उनको आप लिख लेंगे। ये जो पिंक कलर से मैंने आपके लिए चीज़ें हाईलाइट की हैं, ये चीज़ें आपको नोट करनी है, इसलिए अलग-अलग रंगों से भी आपके लिए हाईलाइट किया जाता है। जैसे कि जो पिंक वाली चीज़ें हैं इनको आपको नोट करना ही है। खुर्रम, तोची, गोमल, बिबोआ और संगर, ये हैं इसके दाहिने तट पे मिलने वाली नदियाँ। इसके अलावा ये जो नदियाँ हैं ये सब कहाँ निकली हैं? ये सब निकली हैं सुलेमान श्रेणी से। उसके बाद इसमें अब जब सिंधु नदी की सहायक नदियों की बात की जाती है तो हम पंचनद का नाम लेते हैं। पंचनद मतलब कि सतलुज, व्यास, रावी, चेनाब और झेलम। इसके अलावा ये, ये जो नदी है इसमें एक नदी बहुत महत्वपूर्ण है जिसकी सहायक नदी के नाम से जानी जाती है, वो है काबुल नदी। ये भी इसकी एक राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है। तो हमारे भारत में ये कहाँ कहाँ बही? हमारे भारत में बही ये जम्मू कश्मीर और लद्दाख वाले इलाके में। चलिए, तो अभी हमने बात की हमारे सिंधु नदी तंत्र की, यानी कि अभी मैंने आपको मुख्य सिंधु धारा के बारे में बताया। अब जब हम सिंधु नदी तंत्र की बात करते हैं तो हमको इसके कुछ मुख्य सहायक नदियां भी देखनी होती हैं एक एक करके। झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलुज, इसके अलावा और भी कुछ सहायक नदियां जो हैं उनके बारे में भी पढ़ना होता है, तो उनकी लोकेशन भी देखेंगे हम, उनको भी पढ़ेंगे। आप नदी वाला जो मैप है उसमें तो डीपली देखेंगे ही, इस मैप में भी देख सकते हैं कि अभी हम बात कर रहे थे इस क्षेत्र की, इस सिंधु नदी की। ये जो सिंधु नदी है इसकी सहायक जो मेन नदियां हैं वो भी आपको यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। ये जो तिब्बत वाले इलाके की बात हम कर रहे थे वो ये है, ये है तिब्बत वाला इलाका।
चलिए, जहाँ तक बात है इसकी सहायक नदियों की, तो सिंधु की एक सबसे बड़ी सहायक नदी है वो है चेनाब, और चेनाब की एक सहायक नदी है झेलम। अब जो झेलम है ये कहाँ से निकलती है? झेलम निकलती है कश्मीर घाटी में दक्षिण पूर्वी भाग में पीर पंजाल गिरिपाद में स्थित वेरीनाग झरने से। इन सारी चीज़ों को अभी डीपली आप जो लास्ट पार्ट होगा ना उसमें मैप में भी देखेंगे। अभी इन चीज़ों को याद रखते जाइए और एटलस आपके पास है तो वहाँ से लोकेशन देखते जाइए कि जम्मू कश्मीर में दक्षिणी पूर्वी भाग के पास पीर पंजाल गिरिपाद कहाँ है। आप पीर पंजाल गिरिपाद को देखेंगे और उसके पास वेरीनाग झरने को देखेंगे। अब ये जो वेरीनाग झरना है यहाँ से निकली है हमारी झेलम नदी। ये झेलम नदी, ये झेलम नदी इस कश्मीर घाटी से निकलने के बाद पाकिस्तान में प्रवेश करती है और पाकिस्तान में प्रवेश करने से पहले ये श्रीनगर और वूलर झील में बहते हुए गॉर्जेस का निर्माण करती है। पाकिस्तान के निकट यहाँ पे ये झंग के निकट चेनाब में मिल जाती है। चेनाब, अब चेनाब की भी बात करनी पड़ेगी। जहाँ तक चेनाब नदी की बात है तो ये सिंधु की सबसे बड़ी सहायक नदी है, जैसा मैंने आपको अभी बताया। अब ये जो चेनाब नदी है इसके बारे में आपको एक मेन चीज़ पता होगी कि इसको चंद्रभागा नाम से जाना जाता है। क्यों इसको चंद्रभागा नाम से इसीलिए जाना जाता है क्योंकि ये दो अलग-अलग नदियों के मिलने से बनी है। दो अलग-अलग नदियाँ कौन सी? दो अलग-अलग नदियाँ चंद्रा और भागा। चंद्रा और भागा नामक जो दो नदियाँ हैं, ये नदियाँ हिमाचल प्रदेश में केलांग के निकट तांडी नामक स्थान पे आपस में मिल जाती हैं। अब जब ये तांडी में आपस में मिल जाती हैं तो इसको नाम दे दिया जाता है चंद्रभागा का। फिर ये वाली जो चेनाब नदी है ये भी पाकिस्तान में प्रवेश कर जाती है और अब ये सिंधु की सहायक नदी है तो फिर कहाँ जाएगी? फिर मिल जाएगी ये सिंधु में। अब जब हमने चेनाब की बात कर ली है, झेलम की बात कर ली है, तो अब हम देखते हैं रावी को। रावी, रावी भी सिंधु नदी की एक सहायक नदी है। ये जो रावी नदी है ये जहाँ से निकलती है वो दर्रा चर्चा का विषय अभी हाल ही में बना हुआ था। ये है रोहतांग दर्रे के पश्चिम में निकलने वाली लाइक कुल्लू पहाड़ियों से। कुल्लू पहाड़ियों में रोहतांग दर्रा है। देखिए आप हिमाचल प्रदेश में जाएंगे, हिमाचल प्रदेश के मैप में आप कुल्लू पहाड़ियाँ देखिए। अब कुल्लू पहाड़ियों में आपको मिलेगा एक दर्रा, एक पास। पासेस के बारे में मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ। तो अब ये जो रोहतांग दर्रा है, रोहतांग दर्रे के पश्चिम से जो एक चंबा घाटी बहती है, मतलब जो चंबा घाटी है ये उस चंबा घाटी में से बहती है। कहाँ से निकली है? ये निकली है कुल्लू पहाड़ियों के रोहतांग दर्रे के पश्चिम से, और फिर राज्य में जो चंबा घाटी है वहाँ से ये बहती है। फिर जब ये पाकिस्तान में प्रवेश करती है तो पाकिस्तान में प्रवेश करने और सराय सिंधु के निकट ये चेनाब नदी में मिलने से पहले, मतलब ये रावी कहाँ मिल रही है? चेनाब नदी में मिल रही है। ये नदी पीर पंजाल के दक्षिण पूर्वी भाग और धौलाधर के बीच प्रदेश से प्रवाहित होती हैं। अब ये पीर पंजाल कहाँ है और धौलाधर कहाँ है, ये सारी चीज़ें आपको डायग्राम के माध्यम से चैप्टर टू में समझाई गई थी। जब आपको वो जो कलरफुल डायग्राम दिखाया गया था हिमालय की चोटियों का, हिमालय की समानांतर श्रेणियों का, वहाँ पे आपको इस धौलाधर श्रेणी के बारे में बताया था। अब आप कमेंट में बताएंगे कि जो धौलाधर श्रेणी है ये किसका भाग है, लघु हिमालय का, वृहत हिमालय का, किसका किसका भाग है ये धौलाधर। इसके बाद आप बात कर लीजिए व्यास की। तो ये जो व्यास है ये भी सिंधु की एक सहायक नदी है। अब ये जो सहायक नदी है ये भी रोहतांग दर्रे के निकट से निकलती है व्यास कुंड से। अब ये जो नदी है ये कुल्लू घाटी से गुजरती है और धौलाधर श्रेणी में काती और लारकी में एक गॉर्ज का निर्माण करती है, महाखंड का निर्माण करती है। महाखंड को ही गॉर्ज बोल रहे हैं हम। अब ये पंजाब के मैदान में प्रवेश करती है जहाँ पे हरिके के पास सतलुज नदी में जाके ये मिल जाती है। अब सतलुज नदी की भी बात कर लें हम, कहीं ना कहीं आज ये सिंधु नदी की एक सहायक नदी है, उसमें अंतिम है सतलुज नदी, इसकी बात कर रहे हैं। सतलुज नदी निकलती है तिब्बत में एक ऊंचाई पे स्थित मानसरोवर के निकट राक्षस ताल से। आपने ये जो मानसरोवर चोटी है इसके बारे में देखा था मैप में, तो अभी जो मानसरोवर चोटी है इसी के निकट है एक राक्षस ताल। अभी जो राक्षस ताल है यहाँ से निकलती है सतलुज नदी। अब ये जो राक्षस ताल है इसको किस नाम से जाना जाता है? इसको नाम से जाना जाता है लॉकचेन खम्बाब। ठीक है, अब ये जो सिंधु नदी है इसको राक्षस ताल में जब ये निकलती है तो इस इलाके में इस सतलुज नदी को किस नाम से जाना जाता है? इस सतलुज नदी को नाम से जाना जाता है लॉकचेन खम्बा। I think पिछली लाइन थोड़ा मिस हुई है। सतलुज नदी, सतलुज नदी, सतलुज नदी लॉन्गचेन खम्बाब के नाम से जानी जाती है मानसरोवर के निकट वाले इलाके में जहाँ पे इसका उद्गम होता है उस क्षेत्र में। अब भारत में ये प्रवेश करें, अब भारत में ये प्रवेश करें इससे पहले, क्योंकि ये तो तिब्बत वाला इलाका हो गया ना, ये निकली कहाँ से? निकली तो ये तिब्बत से है। तो अब तिब्बत में निकलने के बाद ये भारत में प्रवेश करने से पहले 400 किलोमीटर सिंधु नदी के समानांतर बहती है। ठीक है, है तो ये सिंधु नदी की सहायक नदी, लेकिन ये सिंधु नदी के समानांतर बहती है और रोपड़ में एक गॉर्ज का निर्माण करती है। इसके बाद ये जो नदी है ये हिमालय पर्वत श्रेणी में शिपकी ला की बहती हुई पंजाब के मैदान में प्रवेश करती है और ये एक पूर्ववर्ती नदी है। ठीक है, ये एक पूर्ववर्ती नदी है और ये एक अत्यंत महत्वपूर्ण सहायक नदी है क्योंकि ये भाखड़ा नंगल परियोजना के नहर तंत्र का पोषण करती है। चलिए, तो यहाँ पे आपने सिंधु नदी की जो सहायक नदियाँ हैं उनके बारे में देख लिया है।
अब अगले पार्ट में हम देखेंगे गंगा नदी तंत्र के बारे में। आपको एक एक करके नदी तंत्र बताए जा रहे हैं जिससे आपको कंफ्यूजन ना हो। इस पार्ट में हमने देख लिया है सिंधु नदी तंत्र के बारे में, अगले में हम देखेंगे गंगा नदी तंत्र के बारे में। तब तक आपको यहाँ पे जिन भी चीज़ों का नाम बताया गया है, चाहे वो रोहतांग दर्रा हो, चाहे वो कोई सी घाटी हो, या फिर वो किसी भी राज्य में बनने वाला कोई महाखंड या फिर गॉर्ज हो, उन सारी चीज़ों को आप मैप में देखेंगे। इसके साथ आप कोशिश करेंगे कि आप ये जो नदियाँ हैं इनको भारत के नक्शे पे ड्रॉ कर सकें। आज हमने सिंधु नदी तंत्र को कंप्लीट कर लिया है, कल हम स्टार्ट करेंगे गंगा नदी तंत्र के बारे में। चलिए तब तक इस वीडियो को शेयर कीजिए और रिवाइज ज़रूर कीजिए, इसे दो से तीन बार देखिए, NCERT का पीडीएफ ज़रूर पढ़िए। अब हम मिलेंगे अगले पार्ट में गंगा नदी तंत्र के वर्णन के साथ। धन्यवाद।